StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता होगा, हमारे नॉर्थ ईस्ट स्टेट में एक छोटा सा राज्य है मिजोरम। वहां पर ऑलरेडी एक काफी बड़ा रेफ्यूजी क्राइसिस देखने को मिल रहा था, क्योंकि आपको याद होगा कि जो Myanmar के अंदर इस समय आर्मी का रूल आ चुका है, दो साल से चल रहा है, लीडर्स को जेल में भेजा गया है, वहां से बहुत सारे लोग भारत आ रहे थे। तो मिजोरम में आकर काफी सारे लोग बसे हुए हैं। लेकिन यहां पर एक बड़ी खबर यह भी आई है कि मिजोरम का जो बॉर्डर सटता है Bangladesh के साथ, तो Bangladesh में भी कई सारे जो ट्राइबल लोग हैं, दो सौ से ज्यादा, करीब दो सौ चौहत्तर के आसपास बताया जा रहा है, वो अभी शुरुआती दौर पर भाग कर आए हैं भारत की तरफ। तो इसका कारण क्या है, मामला क्या है, ये पूरा क्या एग्जैक्टली Bangladesh की आर्मी कर रही है वहां पर, इसको डिटेल से जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आपके पास एक बहुत ही अच्छा मौका है, क्योंकि बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा आपका जो पूरा फाउंडेशन है यूपीएससी का वो प्रिपेयर कराया जाता है। हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाना है और सबसे कम दाम पर अगर आपको ये कोर्स चाहिए तो use the code Ankit live, ताकि ये कोर्स पूरा आप ले सकें। इसके अलावा एनसीईआरटी, क्योंकि हमारा मेन मकसद है अफोर्डेबिलिटी लाना, यहां पर सारे Live Classes NCERT के लाए जा रहे हैं at a very affordable rate. Use the same code और ध्यान रखिएगा इसमें काफी लिमिटेड सीट्स हैं, तो जल्दी इसको ज्वाइन करिए। इसके अलावा और भी अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। देखिए, खबर ये आया है कि पिछले हफ्ते यहां पर मिजोरम के अंदर वहां पर एक डिस्ट्रिक्ट है मिजोरम का, अगर आप देखोगे सबसे पहले यहां पर आपको देखने को मिलेगा, ये नॉर्थ ईस्ट स्टेट है, यहां पर आसाम हो गया, इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश है। ध्यान रखिएगा आसाम एक ऐसा राज्य है जिनका सभी के बाकी राज्यों के साथ बॉर्डर आपको सटता हुआ देखने को मिलेगा, चाहे त्रिपुरा है, मिजोरम है, इम्फाल है, कोहिमा, अरुणाचल प्रदेश, राइट। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं ये मिजोरम का, ये सबसे नीचे वाला जो राज्य है मिजोरम, और इसका बॉर्डर आप ध्यान रखिएगा लेफ्ट साइड में ये Bangladesh है, राइट साइड में यहां पर Myanmar देखने को मिलता है। तो यहां पर अगर आप देखोगे राइट साइड में ये जो आपका मिजोरम का पूरा मैप है, यहां पर एक डिस्ट्रिक्ट है, सबसे नीचे वाला यहां पर ये डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है लॉन्गतलाई, ठीक है। अब मुझे एग्जैक्टली प्रोनाउंसिएशन नहीं पता, आप में से जो लोग वहां पर हैं मुझे बता सकते हैं, लेकिन लॉन्गतलाई ये डिस्ट्रिक्ट है, यहीं पर Bangladesh से कई सारे जो लोग हैं वो यहां पर आकर बस गए हैं, refugees लिया है यहां पर। और बताया ये जा रहा है कि बांग्लादेशी सिक्योरिटी फोर्सेस के बीच में, और यहां पर अगर एग्जैक्टली अगर आप देखोगे Bangladesh में ये वाला जो एरिया है वहां पर एक ग्रुप बन गया है, एक आर्मी बन गई है जिसका नाम है कुकी चिन नेशनल आर्मी, जिसके बारे में मैं आपको अभी वीडियो में बताऊंगा। तो यहां पर क्या है कि बांग्लादेशी सिक्योरिटी फोर्सेस जो आर्मी है Bangladesh की, और ये वाली जो वहां पर आर्मी बनी है कुकी चिन नेशनल आर्मी, इन दोनों के बीच के फाइट की वजह से वहां पर जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको भारत में शरण लेने की आवश्यकता पड़ रही है। और जब वो भारत के अंदर आए तो मिजोरम के जो चीफ मिनिस्टर हैं जोरामथांगा, उनके द्वारा एक कैबिनेट मीटिंग बुलाई गई और यहाँ पर यह बोला गया कि जो refugees आ रहे हैं हम उनकी तरफ सिंपैथी दिखाते हैं और उनको जो भी हेल्प चाहिए, शेल्टर, फूड, जितनी भी चीज़ें हैं वो हम प्रोवाइड करेंगे जितना हमसे हो सकता है। क्योंकि यहाँ पर एक चीज़ समझिएगा, ये जो ट्राइबल पीपल Bangladesh से आ रहे हैं मिजोरम की तरफ, उनका कहीं ना कहीं यहाँ पर एक क्लोज रिलेशनशिप देखने को मिलता है मिजोरम के अंदर जो लोग रहते हैं, मतलब कहीं ना कहीं एथनिसिटी जो है वो आपकी काफी ज्यादा क्लोज देखने को मिलेगी। तो चलो यहां पर सबसे पहले और डिटेल में समझते हैं कि ये रेफ्यूजी प्रॉब्लम चल क्या रहा है, मिजोरम के अंदर एग्जैक्टली हो क्या रहा है। यहां पर Bangladesh का मैप सबसे पहले देखिए। Bangladesh का जो मैप है इसका जो नॉर्थ सॉरी नॉर्थ तो ये हो गया, साउथ ईस्ट साइड, मतलब ये साउथ ईस्ट साइड वाला ये पूरा एरिया अगर आप देखोगे इसको कहा जाता है चित्तगोंग हिल ट्रैक्ट, CHT इसको बोला जाता है, ठीक है। काफी हिली रीजन है, काफी गरीबी वहां पर आपको देखने को मिलेगी। करीब तेरह हजार स्क्वायर किलोमीटर का पूरा एरिया है और यहां पर भी कई सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जैसे चित्तगोंग हो गया, बंदरबन हो गया, रंगमाती हो गया, ये कई सारे जगह आपको देखने को मिलता है। और ये पूरा एरिया आप देख सकते हो यहां पर भारत का जो मिजोरम है उसके साथ साथ जो है वो सटता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको जो ध्यान में रखनी है कि जो लोग यहां पर रहते हैं बेसिकली दे आर ट्राइबल्स, इनकी जो एथनिसिटी है वो रेस्ट ऑफ पॉपुलेशन के साथ, क्योंकि Bangladesh की रेस्ट ऑफ पॉपुलेशन ज्यादातर क्या है, मुस्लिम्स है, राइट, तो उनके साथ जो एथनिसिटी है वो काफी ज्यादा डिफरेंट है। उनका रहन सहन, खाना पीना वो काफी हद तक आपको मिजोरम के अंदर यहां पर जो लोग रहते हैं जिस एथनिसिटी के, उनके साथ देखने को मिलता है। और कहीं ना कहीं इसी से आपको समझ में आ जाएगा कि आखिरकार यहां पर जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनका लगातार फाइट जो है वो Bangladesh की आर्मी के साथ क्यों होता रहता है। तो यहां पर जो ट्राइबल पॉपुलेशन, जैसा मैंने बताया कि वो भारत की मिजोरम के साथ जो पीपल रहते हैं उनके साथ देखने को मिलता है। मिजोरम का लगभग 318 किलोमीटर का बॉर्डर जो है वो Bangladesh के साथ जुड़ता है। और जब यहां पर कई सारे लोग, 274 लोग यहां से Bangladesh की तरफ से चित्तगोंग हिल ट्रैक्ट्स की तरफ से मिजोरम में एंटर किए, तो यहां पर बताया गया कि एनजीओज के द्वारा, विलेज कमिटीज के द्वारा, सिविल सोसाइटीज के द्वारा वो यहां पर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी कहीं ना कहीं प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं उन लोगों को। अब देखिए प्रॉब्लम क्या है मिजोरम के लिए। मिजोरम के लिए प्रॉब्लम यह है कि एक तरफ जो Myanmar है वहां से लोग इधर एंटर कर रहे हैं। आपको याद होगा यहां पर कि कुछ समय पहले, दो साल पहले लगभग, जब आर्मी ने पूरा टेक ओवर कर लिया था, तो यहां पर देखिए ये आपको देखने को मिल रहा है, ये है चिन स्टेट, ठीक है। तो अगेन यहां पर भी चिन स्टेट में जो लोग रहते हैं उनकी एथनिसिटी काफी हद तक मिजोरम के साथ देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि जो, जो जनता है, जो आर्मी है, Myanmar के अंदर उनको जनता कहते हैं, तो वो जो आर्मी है वो इनके साथ काफी ज्यादा फाइट कर रही है और इसलिए लोग जो है अपने आप को बचाने के लिए वो मिजोरम की तरफ एंटर कर रहे हैं। तो ऑलरेडी बताया जा रहा है कि तीस हजार से ज्यादा, सोच के देखिए थर्टी थाउजेंड से ज्यादा refugees मिजोरम के अंदर ऑलरेडी आ चुके हैं। और फर्दर अगर चित्तगोंग हिल ट्रैक्ट्स की तरफ से वापस से और, और यहां पर refugees आएंगे तो अल्टीमेटली एक बहुत बड़ा क्राइसिस मिजोरम के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो चलो अब यहां पर फर्दर समझने की कोशिश करते हैं कि चित्तगोंग हिल में एग्जैक्टली हो क्या रहा है, किसके बीच फाइट चल रही है।
यहां पर मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था एक आर्मी है जिसका नाम है कुकी चिन नेशनल आर्मी। ये जो कुकी चिन नेशनल आर्मी है ये एक प्रकार से आर्म्ड विंग है कुकी चिन नेशनल फ्रंट का। देखो आ, कहीं पर भी अगर आप देखो कि जो फाइट वगैरह चलती है तो उसमें एक, एक पॉलिटिकल पार्टी होती है, ठीक है, एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन होता है। तो कुकी चिन नेशनल फ्रंट जो है वो Bangladesh के अंदर एक पॉलिटिकल फ्रंट है, उसकी आर्म्ड, आर्म्ड जो विंग है उसका नाम है कुकी चिन नेशनल आर्मी। तो कुकी चिन नेशनल आर्मी और जो Bangladesh की ये फोर्स है जिसका नाम है रैब, रैपिड एक्शन बटालियन, इन दोनों के बीच में लगातार फाइट देखने को मिल रहा था। और ये जो मैंने आपको बताया कुकी चिन नेशनल फ्रंट, ये एक प्रकार से वहां पर जो ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है, कुकी चिन मिजो कम्युनिटीज वहां पर जो रहती है चित्तगोंग हिल में, मैंने आपको बोला ना ये चित्तगोंग जो हिल है यहां पर जो ये ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है उनको रिप्रेजेंट करते हैं। ये जो फ्रंट है, ये जो पॉलिटिकल विंग है कुकी चिन नेशनल फ्रंट, वो उनको रिप्रेजेंट करते हैं। इसको बनाया गया था 2008 में बताया जाता है। और इनका जो मेन डिमांड है, आप ध्यान से समझिएगा, यहां पर ये जो, ये जो फ्रंट है जिसका नाम है कुकी चिन नेशनल फ्रंट, इनका मेन डिमांड क्या है? इनका डिमांड है कि हम यहां पर आजाद होना चाहते हैं। इनका डिमांड है कि Bangladesh की रेस्ट ऑफ पॉपुलेशन के साथ उनका अच्छा, उनका सही से बनता नहीं है, Bangladesh की सरकार उनके लिए यहां पर कुछ करती नहीं है। तो ये लोग चाहते हैं कि ये जो एथनिसिटी के लोग हैं वो इनसे अलग हो जाएं, Bangladesh से अलग हो जाएं। और यही पूरा फाइट यहां पर चल रहा है। Bangladesh की मीडिया ने अभी रिपोर्ट किया था, लास्ट मंथ की बात है, कि जो रैपिड एक्शन, ये जो, ये जो फोर्स है ना, रैपिड एक्शन बटालियन Bangladesh की जो आर्मी है, उन्होंने यहां पर अरेस्ट किया था इनके मेंबर्स को, केएनएफ के मेंबर्स को, और इनका एक और मिलिटेंट आउटफिट है उनके भी मेंबर्स को एक प्रकार से जो है अरेस्ट कर लिया गया था। तो इन्हीं सारी चीजों को देखते हुए अभी रिसेंटली क्या देखने को मिला है कि जो Bangladesh की आर्मी है उन्होंने काफी ज्यादा यहां पर एक्शन लिया है इन फ्रंट्स के ऊपर, इन लोगों के ऊपर काफी ज्यादा एक्शन लिया गया है। और उसी के बीच में, बीच बचाव में यहां पर जो ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है वो अपने आप को बचाने के लिए वो भारत की तरफ आ रही है। तो ये इस समय पूरा मामला चल रहा है। लेकिन इसका एक और मैं आपको, आपको दिखाता हूं कि क्या हुआ क्या है, कि किस तरीके से वहां पर जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनके साथ अत्याचार किया जा रहा है। मैं आपको बताता हूं। देखो, जो Bangladesh की आर्मी है उन्होंने यहां पर एक डील कर लिया अरक्कन आर्मी के साथ। अब देखो यहां पर समझिए है क्या, आपको याद होगा रोहिंग्या वाला पूरा क्राइसिस चल रहा था। तो रोहिंग्या क्राइसिस क्या था? रोहिंग्या क्राइसिस ये था कि Myanmar के अंदर ये जो रखाइन स्टेट है, ये आपको पता है, यहां पर जो मुस्लिम पॉपुलेशन रहती है उनके ऊपर यहां पर जो Myanmar की आर्मी है वो हमला कर रही थी, ठीक है। तो रखाइन स्टेट के अंदर रोहिंग्यास को बचाने के लिए उन्होंने क्या किया, एक अपनी खुद की आर्मी बना ली और इसका नाम है अरक्कन आर्मी। तो Bangladesh ने क्या किया, Bangladesh की आर्मी ने अरक्कन आर्मी के साथ एक डील कर लिया और इस डील के तहत क्या हो रहा है कि ये जो अरक्कन आर्मी है वो इनडायरेक्टली जो ट्राइबल पॉपुलेशन है चित्तगोंग हिल्स में उनके ऊपर हमला कर रही है, रेप किए जा रहे हैं, इनोसेंट पीपल को टॉर्चर किया जा रहा है, बहुत सारी ऐसी चीजें मिल रही हैं और ये भी कारण है जिसकी वजह से यहां से जो लोग हैं वो भागकर भारत की तरफ आ रहे हैं, मिजोरम में आ रहे हैं। अब देखना होगा कि भारत सरकार इसको लेकर क्या एक्शन लेती है, क्योंकि भारत में भी आप देखो कि एक तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट है और दूसरी तरफ जो मिजोरम की सरकार है, दोनों में मतभेद देखने को मिलेगा। मिजोरम की सरकार कह रही है कि जो भी लोग वहां से आ रहे हैं हम उनको एक्सेप्ट कर रहे हैं, हम उनको यहां पर शेल्टर प्रोवाइड कर रहे हैं, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट का कहना है कि आप उनको एक्सेप्ट मत करिए क्योंकि हम यहां पर उनको ले नहीं सकते, हम refugees नहीं ले सकते हैं भारत के अंदर। लेकिन मिजोरम का कहना है कि नहीं, जो लोग आ रहे हैं वो हमारे भाई बंधु हैं, वो एक प्रकार से हमारी एथनिसिटी के हैं, तो हमें उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो ये भी एक प्रॉब्लम चल रहा है। बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी कुछ हुआ है उसके बारे में आपको डिटेल से समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले भारत की जो रेफ्यूजी पॉलिसी है उसके बारे में दो स्टेटमेंट है यहां पर, इसको ध्यान से पढ़िए और बताइए कौन सा करेक्ट है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं by using the code Ankit live, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।